Hello guys, welcome back to my YouTube channel Radhe Radhe. तो कैसे हो आप सभी लोग? तो आज मैं आपके लिए बिल्कुल बहुत ज़्यादा सिंपली एंड बिल्कुल ज़्यादा परफेक्ट एंड बिल्कुल oilfree रेसिपी लेके आई हूँ, जिसका नाम है chhole kulche. मतलब कुलचों में तो बटर से सेकते ही हैं, बट जो छोले बना रही हूँ मैं आज वो बिल्कुल oilfree है। जो लोग ऑयली खाना पसंद नहीं करते हैं वो भी खा सकते हैं अच्छे से, ना ही बटर, ना ही घी एंड ना ही ऑयल। तो मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं लिया है और बिल्कुल ज़बरदस्त street style chhole kulche बना के मैंने तैयार किए थे और मैंने यहाँ पे बच्चों को भी सर्व किए थे। देखो बच्चे कितने मज़े से खाए हैं। तो चलिए इसको मैं बनाना शुरू करती हूँ और आपको रेसिपी कैसी लगे वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले ये जो छोले होते हैं, एक तो आते हैं गोला मटर और एक आते हैं ये छोले। और तो ये वाले मैंने मटर लिए हैं, वो छोले नहीं लिए क्योंकि जो प्रॉपर chhole kulche बनते हैं वो इसी वाले मटर से बनते हैं इसलिए। तो मैंने सबसे पहले क्या किया था, कुकर में चढ़ा दिया था। तो कुकर में मैंने डाला था, हम्म, ये पटैटो और ये छोले, और इसमें कुछ बेसिक्स मसाले ऐड कर दिए थे, हल्दी, नमक, मिर्च, धनिया और थोड़ा सा खाना सोडा, कि जिससे कि वो अच्छे से पक जाएँ। और उसके बाद मैंने यहाँ पे वेजेस ले ली थी, वेजेस भी कट कर दी है, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्ची और ग्रीन चिली, और मैंने यहाँ पे अदरक और लहसुन का पेस्ट भी बना लिया था। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली थी। कढ़ाई में मैंने जो आलू उबले थे हमारे, छोले उबले थे, वो मैंने डाल दिए थे यहाँ पे। और इसको अच्छे से हमें पकाना है, कुछ नहीं करना। और यहाँ पे हमें बेसिक से मसाले ऐड भी ऐड करने हैं, जैसे छोले मसाला जो होता है वो डाला था, गरम मसाला, काला नमक, काली मिर्ची और थोड़ा सा डाला था चाट मसाला। अगर आपके पास सोया सॉस या विनेगर अवेलेबल हो तो आप सोया सॉस और विनेगर भी डाल सकते हो, पर अगर आपके पास नहीं हो तो उसकी जगह आपको क्या इस्तेमाल करना है मैं बताती हूँ। तो उसकी जगह आप डाल सकते हो नींबू और डाल सकते हो इमली। तो फिर मैंने तो यहाँ पे सोया सॉस और विनेगर डाल ही लिया था। तो उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे जो वेजेस कट करी थी वो मैंने डाल दी। और वेजेस हमें कब डालनी है, जब हमें गैस बंद कर देनी है। तो यहाँ पर मैंने गैस को बिल्कुल बंद कर दिया है। फिर मैंने यहाँ पे वेजेस डाल दी थी, टमाटर, प्याज, धनिया पत्ती, ग्रीन चिली, शिमला मिर्ची, ये सब डाल दिया। अगर आपके पास थोड़ा सा पत्ता गोभी हो तो वो उसको भी क्रश करके आप डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पे इतनी ही वेजेस डाली थी और आपके मनपसंद गाजर वगैरह आप डालना चाहो तो आप डाल सकते हो। और फिर मेरे पास यहाँ पे चटनी रखी थी तो मैंने चटनी भी डाल दी थी और इससे इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आया था। और गाइस अगर आप सच में बना के देखोगे ना, सच में आप बोलोगे कि क्या टेस्टी रेसिपी बनी है, क्या अच्छा, सब खाते ही रह जाएँगे, क्योंकि ये बिल्कुल oilfree है और छोले अगर आप भटूरों के साथ भी बना सकते हो तो इसमें आप वो वाले छोले भी इस्तेमाल कर सकते हो, जो छोले भटूरे में बनाते हैं ना वो वाले छोले। तो ये बिल्कुल oilfree रेसिपी है तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना बनता है। और कुलचे जो थे वो मैंने मार्केट से मंगा ही लिए थे तो कुल, कुलचों को हमने यहाँ पे बटर में दोनों तरफ़ से सेक लिया था। और फिर ये जो छोले थे उसके ऊपर हमने हल्की सी कच्ची प्याज, टमाटर और शिमला मिर्ची और ये धनिया डाल दिया था। और डेकोरेट करने के लिए, थोड़ा सा दिखाने के लिए। और फिर जो हम ये कुलचा है, कुलचे के ऊपर भी हम थोड़ा सा धनिया को डाल देंगे, क्योंकि देखने में अच्छा लगता है इसलिए, क्योंकि street style में बिल्कुल इसी तरह से मिलता है। तो मैं आपको बिल्कुल street style बना के ये दिखाई हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Bye bye, love you all guys.